नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। bihar विधानसभा चुनाव को लेकर चुनावी बिगुल बज चुका है और सभी पार्टियां कमर कस के चुनावी समर में कूदने के लिए तैयार भी हो चुकी हैं। एनडीए भी पूरी कोशिश कर रहा है कि कैसे भी करके अपना पूरा दम दिखाया जाए, चुनावी समर में कूदा जाए। लेकिन इसी बीच महागठबंधन में अनबन की स्थिति है और बवाल मच गया। वो इसलिए क्योंकि जब सीएम नीतीश कुमार ने एसटी एससी के मुद्दे पर ऐलान किया, उसके बाद से तेजस्वी यादव से लेकर विपक्ष की तमाम पार्टियों ने एकजुटता दिखाई और सीएम नीतीश के खिलाफ हल्ला बोला। लेकिन इसी बीच मुकेश Sahani इससे इतर एक नया फैसला सुना दिए। मुकेश Sahani का कहना है कि सीएम नीतीश कुमार ने सही किया। सीएम नीतीश के समर्थन में मुकेश Sahani उतर गए, जिसके बाद से बखेड़ा महागठबंधन में खड़ा हो गया। और इसी बीच अब इसे इस तरीके से देखा जा रहा है कि मुकेश Sahani प्रेशर पॉलिटिक्स बनाने में लगे हुए हैं, क्योंकि सीट शेयरिंग का मसला अभी सॉल्व होना है। ऐसे में कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव पर प्रेशर बनाकर उनसे सीट लेने के मूड में मुकेश Sahani नजर आ रहे हैं। bihar विधानसभा को लेकर चुनावी अखाड़ा तैयार हो चुका है। राजनीतिक गुणागणित के साथ साथ अब प्रेशर पॉलिटिक्स का खेला भी चालू हो चुका है। सत्ता की कुर्सी मिले ना मिले, लेकिन उसके गलियारे में आवाजाही लगी रही। इसके लिए अब नेता अपने वफादार वाली छवि से बाहर आने की तैयारी में जुटे। मांझी महागठबंधन से नाता तोड़कर अब नीतीश कुमार के सिपाही बन गए, तो इधर अब मुकेश Sahani को भी नीतीश कुमार अच्छे लगने लगे। अनुसूचित जाति और जनजाति के व्यक्ति की हत्या होने पर स्वजन को सरकारी नौकरी देने के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के फैसले ने महागठबंधन के दलों को दो खेमे में बांट दिया। आरजेडी और रालोसपा के लिए ये महज चुनावी स्टंट है, जबकि मुकेश Sahani की पार्टी वीआईपी को सीएम नीतीश का फैसला रास आ रहा है। पार्टी ने इस फैसले का स्वागत किया है। पार्टी चीफ अध्यक्ष मुकेश Sahani ने कहा है कि हम नीतीश सरकार के इस फैसले का स्वागत करते हैं। पार्टी ने ये मांग तक रख दी कि अत्यंत पिछड़ी जातियों को भी इसका लाभ मिले, क्योंकि अत्यंत पिछड़ी जातियों की सामाजिक आर्थिक स्थिति एसटी एससी जैसी ही है। सीएम नीतीश के अनुसूचित जाति और जनजाति के व्यक्ति की हत्या होने पर परिवार को सरकारी नौकरी देने की घोषणा को लेकर बाकायदा तेजस्वी यादव ने पीसी कर सीएम नीतीश पर हमला किया। तेजस्वी यादव ने नीतीश पर हमला बोलते हुए ये कहा कि ऐसी घोषणा अगड़ों के लिए क्यों नहीं करते। नेता प्रतिपक्ष ने कहा था कि ये फैसला सीएम नीतीश के दोहरे चरित्र को दिखाता है। महागठबंधन की ही सहयोगी रालोसपा भी इस घोषणा को लेकर सीएम नीतीश कुमार के खिलाफ में अपना स्टैंड क्लियर कर दी।
फिर आखिर सहनी Tejashwi से अलग लाइन क्यों ले रहे हैं? सहनी का ये बयान महागठबंधन की लाइन से बिल्कुल उलट है। ऐसे में सियासी अटकलें खूब तेज हो रही है। राजनीतिक जानकार मानते हैं कि मांझी के जाने के बाद सहनी अब ज्यादा सीटों पर दावेदारी ठोकना चाहते हैं। सहनी ने 25 सीटों की डिमांड भी की, लेकिन वीआईपी चीफ अच्छी तरीके से ये जानते हैं कि Lalu यादव 25 सीट पर नहीं मानेंगे। लिहाजा सहनी दलित और पिछड़ों के पक्ष में खड़े होकर सीएम नीतीश के बयान का समर्थन कर प्रेशर पॉलिटिक्स कर रहे हैं। लेकिन सहनी के सियासी खेल का उन्हें कितना फायदा होगा ये तो वक्त ही बताएगा। तो पहले मांझी का नीतीश प्रेम, तो अब मुकेश सहनी का नीतीश प्रेम कहीं ना कहीं महागठबंधन में बवाल मचाकर रख दिया है और तेजस्वी यादव की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही। हालांकि इसको ऐसे देखा जा रहा है कि मुकेश सहनी प्रेशर पॉलिटिक्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने पहले ही ये कह दिया था कि 25 सीटें उन्हें चाहिए, लेकिन उन्हें ये भी पता है कि Lalu यादव इन सीटों पर मुहर नहीं लगाएंगे, यानी कि मुकेश सहनी के हाथ 25 सीट कभी नहीं आएगी। और शायद यही वजह है कि मुकेश सहनी अभी से ही हाथ पैर मारना शुरू कर चुके हैं। फिलहाल देखना दिलचस्प होगा कि Lalu प्रसाद यादव का पलटवार क्या आता है, क्या मुकेश सहनी की डिमांड पूरी की जाती है। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे news4Nation. नमस्कार।